अयोध्या से भारती जन्ता पार्टी हारी नहीं है जान के हारी है एक दलित के सम्मान में एक बुजूर्ग के सम्मान में आप लोग जो है अवधेश प्रसाद को दी और वो जीत गए लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि इतने बुजूर्ग हैं वो कि एक ही दो महीने के महमा है फिर जब चुना होगा तो फिर भारती जन्ता पार्टी लगभग पांच लाख वोटों से यहां जीतेगी जैस्री राम आयोध्या से मैं तपस्वी छाउनी पीठा दिश्वर जगत गुरु परमहन से आचारे जो आयोध्या की आतिमहत्तुपूर्ण सीट भारती जन्ता पार्टी हारी है मैं आपको रहाश्य बता दूँ भारती जन्ता पार्टी हारी नहीं है जान के हारी है क्यों कि मर्यादा पुर्शोत्तम भगवान स्री राम माता सवरी के जूठे बहर खाये थे केवट को गले लगाये थे ये रामराज्य है तो भारती जन्ता पार्टी ने नेने किया कि यहां इंडी गठ बंधन ने जिस प्रत्यासी को किकठ दिया है वह दलित समाज से हैं और अत्यंत बयोब्रिध हैं तो दलित के सम्मान में बुजूर्ग के सम्मान में भारती जनता पार्टी ने जान करके यह सीट जो है तो अपने लोगों से कह करके कि इस बार जो है तो बोट एक दलित के सम्मान में एक बुजूर्ग के सम्मान में आप लोग जो है अब्धेस परसाद को दीजिए और वो जीत गए लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि इतने बुजूर्ग हैं हो कि एक ही दो महीने के महमान हैं तो एक तो वो विधायक थे वो सीट जो छोड़े हैं वो भाजपाब जीत लेगी चुना होगा तो और एक दो महीने के बाद में जैसे ही ये मरेंगे अब्धेस परसाद फिर जब चुना होगा तो फिर भारती जनता पार्टी लगवक पांच लाख बोटों से यहां जीतेगी इसलिए मैं आपको बता दूँ यह भ भारी हूँ और यही रामराज का स्वरूप है जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं वो आयुद्ध्या के प्रति जो है निगेटिव कमेंट कर रहे हैं लेकिन यह सच्चाई को समझें और यह रामराज की आधारशिला है बने मातर